तो अगर आपके मन में डाउट होगा कि Single Channel EBS और Dual Channel EBS यह नाम तो आपने सुना ही होगा और आपको डाउट होगा कि यह होते क्या है और किस तरह से वर्क करते हैं तो आज इसी टोपिक पे मैं बात करने वादा हूँ और आप साथ ही साथ आपको यह भी बता हूँगा कि Single Channel EBS, Dual Channel EBS, 3 Channel EBS और 4 Channel EBS क्या होता है, कैसे वर्क करता है और कहां पर यह काम आता है तो अगर आज के वीडियो आपके किसी काम आता है तो मेरे चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा मैं ऐसे ही आटो मोबील से रिलेटेड वीडियो अफ्लोड करता हूँगा और मुझे इंस्टागाम पर भी फॉलो करें, मैं वहाँ पर भी आटो मोबील से रिलेटेड वीडियो अफ्लोड करता हूँ तो मुझे Instagram पर follow करें, search करें प्रकाश महन्त तो चलिए करते हैं, आज का ये ABS वाला topic स्टार्ट तो सबसे पहले मैं बता दू कि अगर आपको ये नहीं पता है कि ABS क्या होता है, तो मैंने ABS पर भी एक particular video कमना रख रहा है तो मैंने काफी अच्छे से काफी डीटेल में बताया हुआ है कि ABS क्या होता है और किस तरह से वर्ग गरता है उसमें कुछ animations पझागी भी है तो वस animation को मदद से आपको अच्छे समझा जाएगा कि ABS होता क्या है और किस तरह से वर्ग गरता है तो चेलिए आप बात करते हैं आज के टॉपिक की तो आज के टॉपिक है सिंगल चैनल ABS, डूबल चैनल ABS, त्री चैनल ABS और पूर चैनल ABS तो आज मैं इसी बार में आप सभी को बताने वाला हूँ कि जो सिंगल डूबल ट्रिपल फोर ABS होते क्या हैं और कहां पर यह वर्ग गरते हैं सिंगल चैनल ABS, चैनल ABS के तной हैं a 2.05 cc से ओपर कि उन सारी गढ़ीयों में abs लहना कमपल सरी है तो चलिए बात करता हैं शिंगल चैनल ABS की तो उससे पहले मैं एक बात आपको बता देता हूँ कि एपीस होता क्या है फिर यह जो वीडियो अभी मैं बना रहा हूँ इस वीडियो को देखने के बाद आप देख लीजेगा कि जो ABS होता क्या है किस तरह से बॉर करता है आप उस ABS का वीडियो का लिंक इस वीडियो की description box में मिल जाएगा वहां जाकर आप उस ABS का पूरा वीडियो देख लीजेगा तो चलिए अब एक शॉर्ट में आपको बता देता हूँ कि ABS होता क्या है तो देखे जनरली आप सभी सोचते होंगे कि आप जब गाड़ी का ब्रेक लगाते हैं तो जो चक्का लॉक होता है तो गाड़ी की जल्दी स जल्दी रुकेगी ऐसा आप सभी सोचते हैं जनरली लोग यही सोचते हैं कि हम जब गाड़ी का पूरा ब्रेक अप्लाए करेंगे तो गाड़ी का जो चक्का स्लीप होगा उससे जल्दी रुकेगा तो मैं बता दूँ कि ऐसा बिल्कुल नहीं है गाड़ी की चक्के स्लीप करता है चक्के को लॉक होने से रुपता है क्योंकि चक्का लॉक होगा तो गाड़ी जल्दी नहीं रुगेगी एक सीधी सी बात है आप उस वीडियो में देखने से काफी अच्छे से समझ आ जाएगा तो एबिस यही होता है कि चक्के को लॉक होने नहीं देता तो क्योंकि इसमें जो चक्का है वो लॉक होने नहीं देता, तो होता क्या है मैं बताता हूँ, चक्का ऐसा रुख-रुख कर ऐसा कुछ इस तरह से गुमता है, तो चक्का जो रुख-रुख कर गुमता है, उससे गृपिंग रोड में काफी अच्छा मिल जाता है, और जो गाड़ी का डार सिर्फ गाड़ी के आगिक पहियों में काम करता है, जो की बाइक है, अजकल उनमें इस तरह से गृपिंग रुख-रुख कर गुमता है, जिससे की ब्रेकिंग काफी अच्छी हो जाती है, और जो ब्रेकिंग डिस्टेंस है, वो भी कम हो जाता है, और गाड़ी की आप डिरे यही आ रहा है, सिंगल चैनल ABS, तो यह जो आगया का चक्का है, उसी पर यह वर्क करता है, तो आप जब भी उसका फूरा ब्रेक अप्लाय करेंगे, तो चक्का लॉक नहीं होगा, जो बाइक है, उसका आगया का चक्का रूप-रूप कर गुमेगा, तो सिंगल चैनल जैसे क रहा होता है, जो होता है, सिंगल चैनल ABS, अब बात करते हैं, डूल जैनल ABS, यो लगा होता है आगे के पहिये में और साल giàती साल पिछे के पहिये में जो गाड़ी का दुनों चक्णा जो है उसमें ABS लगा होता है उसे बोला चाहता है, डूल जैनल ABS क्योंकि जो ABS है वो सामने के चक्कों पर भी वार्ग करेगा और जो रियर पर यह है उनमें भी वार्ग करेगा तो डूल चैनल ABS का फायदा यह होता है कि जब आप कई सीचुएशन ऐसे आते हैं कि आगे का चक्का जो है वो अलग की स्पीट पर घूम रहा है और जो रियर चक् करते हैं उसको अधिड इवाइड करता है और इसके जो डिस्ट्रिपट करता है उससे जो गाडी की ब्रेकिंग परफोर्मेंस रिपेहती अच्छी होते हैं और बहुत ही जल्दी जो घर यह लूभिग जाती है तो यहां पर काम आते हाले है जो अन्जोल चैनल ABS कि और कूछ यह तो सिर्फ कार्स में आया करते थे बट बहुत पहले आया करते थे 2010 से पहले अब नहीं आते प्योंकि वह ज्यादे इफेक्टिव नहीं होते हैं उन्हें ब्रेकिंग उतने ज्याद अच्छी नहीं होती तो अब बताता हूं कि जो थ्री चैनल लगाया जाता था तो देखि कि ऑची के पाईयों कॉद्य ती थे तीसरा पाईया उनको संभालता है उनमें ब्रेक Feelsīluk करता है और आपने ऑल सुछरू अ त्रय गर्फ में की अजान आइफ़ा और एक चैनल यहां दूसरा चैनल यहां और तीसरा चैनल है वह पीछे के दूनो पहियों पर बर्क करता है रहे थी इसलिए वो 3 channel ABS का यूजब नहीं किया चलता तो कुछ यह था 3 channel ABS अब बात करते हैं 4 channel ABS की तो जो 4 channel ABS है यह कार्स में ही आते हैं क्योंकि अभी आते हैं तो देखिए जैसा कि 3 channel ABS था उसमें एक channel ABS front के right wheel को दिया गया दूसरा channel ABS expand के left wheel को दिया गया और तीसरा channel ABS पिछे के दुनों wheel को दे दिया गया तो यह था 3 channel ABS और 4 channel ABS में यही जो rear wheel है दोनों को दे दिया जाता है जो पिछे का right br V yang ہے उसे 3rd channel ABS दे दिया जाता है और जो फ्रेकलें लेक्ट वालवील है उसे 4th channel ABS दे दिया अगर आपको confirm पता करना है कि कौन सी गाड़ी में ABS है तो वह भी आपको बता देता हूं जिस गाड़ी में TCS है और Electronic Brake Force Distribution है BD इसे ही कहा जाता है Electronic Brake Force Distribution अगर आपको TCS या जो Electronic Brake Force Distribution है इसका वीडियो देखना है तो मैंने ये भी बना रखा है इसका भी लिंक आपको description box में मिल लाएगा तो वह भी आप देख लिजेगा तो अब बात करते हैं कि कैसे जाने कि आपकी गाड़ी 4 Channel ABS है या नहीं तो जिन गाड़ीों में TCS होता है Traction Control System और जिन गाड़ीों में EBD होता है Electronic Brake Force Distribution तो जिन गाड़ीों में ये दोनों safety feature होता है सिर्फ उन्हीं गाड़ीों में 4 Channel ABS दिया जाता है लेकिन आशकल जनरली सारी गाड़ीों में जो कास है उनमें 4 Channel ABS ही दिया जाता है जिसी की braking performance जो है बहुत बढ़िया हो जाती है तो कुछ यही है जो ABS था सिंगल चैनल डबल चैनल थ्री चैनल और फोर चैनल ABS होपस हो कि यह वीडियो आपको समझ आया होगा और अगर आज के वीडियो आपको समझ आया है तो मेरे चैनल जरू सब्सक्राइब कीजिएगा मैं ऐसे ही आटमोबिल से related videos upload करता रहता हूं और मुझे Instagram पर भी follow कर तो आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो प्रसंद है तो लाइक जरूर कीजिएगा लाइक से मुझे पता चलता है कि आप लोगों ने कितना प्यार दिया इस वीडियो को और कितना समझ आया है और और कुछ डाउट हुगा तो मुझे comment section में पूछ लिज तो चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही तो एकी तो एक स्वार आफो ज्साइब एक लाइज में मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में